हाय गाइस, Udaan sena written में स्वागत है। नए क्वेश्चन के साथ फिर मैं एक बार हाजिर हुआ हूँ जिसमें गोला से है यानी स्फीयर से, ठीक है। तो गोला और अर्धगोला दोनों हैं, तो गोला यानी स्फीयर और अर्धगोला यानी सेमी स्फीयर, ठीक है। तो इसे ध्यान दीजिएगा। तो Udaan sena written को अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें, ठीक है। जो भी Army या अदर कॉम्पिटेटिव कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें ये बेस्ट क्वेश्चन आता है, यानी एडवांस से क्वेश्चन ज़रूर आता है, एक दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन, तो ज़रूर ध्यान दें, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं कि किस टाइप से यह गोला क्या होता है क्या नहीं होता है। गोला तो आपको लग रहा हो कि ये तो वृत्त ही है, तो वृत्त और गोला में यही अंतर है कि वृत्त में जो होता है एक एरिया होता है ओनली फॉर, और गोला में क्या होता है कि इसमें वॉल्यूम होता है, ठीक है, इसमें वॉल्यूम होता है, इसका वजन होता है, ये इसका वेट होता है, इस टाइप से इसको गोला बोलेंगे। जैसे गेंदा एक गोला है, लेकिन अगर वृत्त कहें तो वृत्ता आकार का है लेकिन वो गोला है, ठीक है, गोल उसका गोला हम बोलेंगे क्योंकि उसमें वेट है, उसका वॉल्यूम है। लेकिन एरिया अगर हम कहें तो वो खेत में एक एरिया जैसे ये बन गया वृत्ताकार एरिया, तो इसका अगर वॉल्यूम दे दिया तो समझिए कि गोला है, उसमें वजन है। तो ये गोला है, इसका देखिए त्रिज्या सेम उसी तरह से होता है, त्रिज्या होता है यानी उसको अर्धव्यास, ठीक है। तो चलिए इसका फार्मूला होता है आयतन का और एरिया का दो, तो आयतन का होता है फोर बटा थ्री पाई आर क्यू, फोर बटा थ्री पाई आर क्यू. और इसका वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ तो यही ना गोल जो वक्र है, इसी का पृष्ठ क्षेत्रफल, इसमें परिधि नहीं होता, जैसे वृत्त में परिधि होता है लेकिन इसमें परिधि नहीं होता है। इसमें यही वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कहिए या संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल कहिए, तो यही टेढ़ वाला वक्र मतलब होता है टेढ़ा, तो टेढ़ा भी कहेंगे, यही टेढ़ जो है पूरा इसका संपूर्ण भी बना दे रहा है। तो ये दोनों गोला में अगर कहा जाए तो ये दोनों सेम ही होता है। तो इसका फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर, क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर. और ये देखिए अर्ध गोला हो गया, अर्ध गोला यानी उसका आधा भाग, ये देखिए यहाँ से अगर हम ये काट दें आधा आधी तो ये हो गया अर्ध गोला। तो इसका अर्ध गोला का मोटाई होगा ना, तो देखिए ये मोटाई हो जाता है ऐसा, ये मोटाई हो जाता है। तो वही चीज़ देखिए हम यहाँ पे बना दिए हैं, तो ये पूरा हो जाता है व्यास इसका, ये पूरा क्या हो जाएगा व्यास हो जाएगा, है ना, पूरा व्यास हो जाएगा। और ये अर्ध गोला है, आधा हो जाएगा इसका त्रिज्या, जिसको अर्ध व्यास का भी कहते हैं। तो इसका आयतन का फार्मूला क्या होता है तो चलिए देखते हैं। चलिए देखते हैं इसका आयतन का फार्मूला। तो आयतन बराबर होता है टू बटा थ्री पाई आर क्यू, यानी जस्ट उसका आधा, यानी कटोरा, कटोरा जो होता है अर्ध गोला होता है, कटोरा क्या होता है अर्ध गोला होता है। तो उसका आयतन यानी उसमें कितना पानी हटेगा, उसका कितना वेट है, तो आयतन बराबर होगा two by three pi R cube. उसमें वक्र पृष्ठ होता है, तो वक्र पृष्ठ ये जो टेढ़ वाला हो गया ये वक्र हो गया है ना, तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर होता है टू पाई आर स्क्वायर. और कुल पृष्ठ का है या संपूर्ण पृष्ठ का है तो ये एक वृत्ताकार जो जुड़ जाता है, क्योंकि उसका ऊपर जो होता है ये अर्धवृत्ताकार होता है, कटता है तो।
सॉरी ये वृत्ताकार का होता है, कटता है जो एरिया, और ये हो गया आपका अर्धगोला, तो जुड़ जाता है इसमें वक्र पृष्ठ में। ये कुल पृष्ठ, जब कुल पृष्ठ कहे तो वक्र पृष्ठ में ये जुट जाता है। क्लियर। तो जोड़ देंगे इसमें हम अगर पाई आर स्क्वायर, तो टू पाई एन से ई पाई हो गया, तो three pi r square. Clear. तो फार्मूला आप याद कर लीजिएगा, मैथ बन जाएगा फटाफट। चलिए आगे देखते हैं मैथ किस टाइप से आता है। एक गोले की त्रिज्या 10.5 सेंटीमीटर है, इसका आयतन तथा संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो आयतन बराबर तुरंत जानते हैं, त्रिज्या जब दे दिया, इसमें तो एक ही चीज़ होता है त्रिज्या ओनली फॉर। जब त्रिज्या जब दे दिया तो हम कुछ भी बना लेंगे, और कुछ जो दे दिया है आयतन चाहे वक्र पृष्ठ चाहे कुल पृष्ठ दे दिया तो हम उससे त्रिज्या निकालेंगे और उससे जो फिर पूछेगा वो निकाल देंगे। तो इसमें आयतन पूछ रहा है, त्रिज्या दे चुका है, तो तुरंत फार्मूला। चलिए त्रिज्या पॉइंट में है तो इसको हम थोड़ा कर लिए, त्रिज्या बराबर हो गया, पॉइंट हटा दिए तो एक सौ पाँच बाई दस सेंटीमीटर। तो आयतन बराबर क्या होता है, फोर बटा थ्री पाई आर क्यू, तो फोर बटा थ्री पाई का मान बाईस बाई सात गुने आर रख देंगे हम कितना दस, एक सौ पाँच बाई दस, एक सौ पाँच बाई दस कितना बार, तीन बार, क्योंकि तीन है तो तीन बार रख दिए, काट दिए इसको इक्कीस पचे दो पचे इक्कीस पचे दो पचे इक्कीस पचे दो पचे, दोनों के पाँच से काट दिए, ये दो दूनी के चार कट गया, ये दो से ग्यारह दूनी बाईस कट गया, और इस सतिया इक्कीस से एगो इक्कीस कट गया, तो बच गया ग्यारह गुने ग्यारह, सॉरी इक्कीस गुने इक्कीस और यहाँ ग्यारह, यानी ग्यारह गुने इक्कीस इक्कीस चार सौ इकतालीस होता है, गुना कर दीजिए आ जाएगा चार हज़ार आठ सौ इक्यावन सेंटीमीटर क्यूब। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं, इसका पूछ रहा है संपूर्ण पृष्ठ या वक्र पृष्ठ, दोनों एक ही होता है गोला का, मैं बताया भी। अर्ध गोला में वक्र पृष्ठ अलग होता है, संपूर्ण पृष्ठ अलग होता है, लेकिन गोला में, घन में, घनाभ में वक्र पृष्ठ कहे तो हम समझ जाएंगे संपूर्ण पृष्ठ कह रहा है। तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई का मान बाईस बाई सात, आर हो गया आपका एक सौ पाँच बाई दस दो बार, क्योंकि स्क्वायर है तो दो बार काट दिए सेम, इक्कीस पचे दो पचे दो पचे इक्कीस पचे दो पचे, ये दो दूनी के चार से ही चार कैंसिल, ये सात से इसको हम काट दिए सतिया इक्कीस, अब बच गया इक्कीस तिया सॉरी अगला इसे कर दिए बाईस तिया छियासठ है, इक्कीस के इक्कीस गुना कर दिए, आ गया कितना तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर। तो ये सब आपको कैलकुलेशन करना है। चलिए आगे चलते हैं, चलिए इसका देखते हैं। कह रहा है अगला क्वेश्चन दो नंबर, एक गोले का आयतन अड़तालीस सौ इक्यावन सेंटीमीटर क्यूब है, इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो देखिए आयतन से हम क्या करेंगे, तुरंत त्रिज्या निकालेंगे और त्रिज्या को वक्र पृष्ठ में पुट कर देंगे, बन जाएगा। तो आयतन हमको इतना दे दिया, हम क्या जानते हैं four three pi r cube, तो four three pi r cube बराबर अड़तालीस सौ इक्यावन। तुरंत हम पाई का मान रख दिए बाईस सौ सात, आर क्यू आर क्यू छोड़ दिए। अभी क्या करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यहाँ से यहाँ गुना, यहाँ से यहाँ गुना, तो कर दिए हम। तो देखिए गुना कर दिए तो यहाँ देखिए हम लिखे हैं अड़तालीस सौ इक्यावन गुने इक्कीस हो जाएगा, और ये बाईस सौ अट्ठासी, अट्ठासी का चल जाएगा नीचे चल जाएगा भागा में, कहा देखिए ये चल जाएगा यहाँ गुना होगा तब, ये चल जाएगा यहाँ जब आर क्यू यहाँ रह जाएगा तो, तो इसको काट दिया, अट्ठासी से ही कट गया, पचपन पॉइंट वन टू फाइव बार में कट गया, इसमें इक्कीस से गुना कर दिया, आ गया इतना। ये अब क्यू था, क्यू इन्हें आएगा तो घनमूल हो जाएगा, यानी घन में नहीं से हो जाएगा, तो घन में जब हो जाएगा तो इसका घनमूल निकालेंगे, तो इसका घनमूल ऐसे नहीं निकालिए, पॉइंट हटा दीजिए, तो पॉइंट हटाएंगे तो नीचे एक हज़ार, तो एक हज़ार का घनमूल तो दस हो जाएगा और ऊपर का आ जाएगा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच में दस से भागा दे दीजिएगा, आ जाएगा दस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। क्या किए फिर से एक बार इसको हम यहाँ से भागा दिया, आ गया है पचपन पॉइंट वन टू फाइव, फिर इस इसमें गुना किए इतना आ गया, ये घन इधर से थ्री हटाए तो घनमूल में हो गया, तो घनमूल हम निकालेंगे कैसे, तो इतना को हटा दिए हम पॉइंट, पॉइंट हटा दिए तो आ जाएगा आपका नीचे एक हज़ार, क्या कि पॉइंट का तीन अंक बात था तो एक हज़ार, ऊपर का वर्गमूल निकाल दिए, सॉरी घनमूल निकाले, आ गया एक सौ पाँच, नीचे का घनमूल एक हज़ार का घनमूल दस, तो दस से भागा दे देंगे एक सौ पाँच में तो आ जाएगा दस पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। ये निकल गया त्रिज्या, त्रिज्या तो वक्र पृष्ठ पूछ रहा था, तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल या कहे या कुल पृष्ठ गोला का दोनों सेम होता है, तो फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई के मान बाईस बाई सात, आर का मान दे दिया, इसको पाँच हटा दिए तो एक सौ पाँच बाई दस, तो एक सौ पाँच बाई दस, एक सौ पाँच बाई दस दो बार, क्योंकि फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो आर को दो बार रख दिए, इसको काट दिए सेम, दस दूनी बीस, इक्कीस पच्चीस, इक्कीस पच्चीस, दस दूनी बीस, सॉरी पाँच दूनी दस है ना, पाँच से दोनों काट रहे हैं, तो पाँच दूनी इक्कीस पच्चीस, वही है दो पच्चीस इक्कीस पच्चीस, तो दो दूनी के चार से चार कैंसिल, सतिया इक्कीस, तो हो गया बाईस तिया छियासठ गुने इक्कीस आ गया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर बोले कि स्लो और समझाना तो और स्लो समझाएंगे, लेकिन ऐसे टाइम अच्छा देते हैं हम, समझना तो अगर जो भी रहेगा वो समझ जाएगा। चलिए देखते हैं, ऐसे तो बहुत लोग बना लेते होंगे, हमसे फास्ट बनाते होंगे, क्योंकि हम तो समझाने में दो बार तीन बार रह जाते होंगे, तो लगता होगा कि सर बहुत स्लो बता रहे हैं। चलिए आगे देखिए, गोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल दे दिया है यहाँ पर, उसमें आयतन दिया था, वक्र पृष्ठ पूछा, इस पर वक्र पृष्ठ दे दिया है, इसके आयतन कितना होगा, तो सेम इसी तरह से जाता है। तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल दे दिया इतना, हम जानते हैं फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई का मान बाईस बाई सात, आर स्क्वायर बराबर फिर इतना रख दिए सेम वहाँ से बाईस दूनी चौवालीस, इसको काट दिया तिरसठ बार में, तो आर स्क्वायर बराबर सात जाके यहाँ गुना हो जाएगा, तिरसठ गुने सात, यह स्क्वायर हटेगा तो इधर आ जाएगा वर्गमूल, तो सेम वैसा ही उसमें किए थे, तो क्यू था तो क्यू कर दिए, स्क्वायर हटा दिए वर्ग आ गया, तो यहाँ क्यू हटेगा तो घनमूल आ जाता, तो स्क्वायर हटा तो वर्गमूल। अब तिरसठ जो आया उसको गुणनखंड कर दिए हम, या तिरसठ को गुने सात करिएगा तो आ जाएगा चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस के वर्गमूल कितना आ जाएगा इक्कीस, या फिर हम तिरसठ का गुणनखंड करें नौ गुने सात, और एगो सात तो है ही था ही सात। चलिए नौ का वर्गमूल तीन और सात का सात सात का एक सात, तो सतिया इक्कीस सेंटीमीटर। कैलकुलेशन आपका होना चाहिए, समझ गए। देखते हैं कितनी सुन इतनी सुन में बनता है एकदम, तो कैलकुलेशन जितना फास्ट रखिएगा तो और बस दो लाइन में बन जाएगा। आयतन पूछ रहा था तो आज जब त्रिज्या निकल गया तो आयतन पूछा तो आयतन फोर पाई फोर बटा थ्री पाई आर क्यू होता है, तो फोर बटा थ्री पाई का मान बाईस बाई सात, आर था इक्कीस तक तीन बार, क्यू था तो इसलिए तीन बार, सतिया इक्कीस इक्कीस कैंसिल, बाईस चौ अट्ठासी, और इक्कीस में इक्कीस से कर दिए तो चार सौ इकतालीस गुना कर दिया आ गया अड़तीस हज़ार आठ सौ आठ सेंटीमीटर क्यू। आयतन है तो क्यू में, क्षेत्रफल है तो देखिए स्क्वायर में दिया था।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्या कह रहा है। अगला है कि तीन सेंट चार, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर वाले तीन गोले पिघलाकर एक नया गोला बनाया गया, बड़े गोले का आयतन कितना है। बड़े गोले या नए गोले कह सकता है, क्योंकि तीनों के मिलने के बाद एक नया गोला बन रहा है, तो बड़ा गोला कहे या नया गोला कहे। तो चलिए यही था, ये गोला, ये गोला, ये गोला, तीनों को पिघलाया तो एक नया गोला बना। पिघला कर या गला कर जैसे वो बना दे तो यानी तीनों का आयतन इसका आयतन के बराबर होगा। तो हम तीनों के आयतन निकाल दिए, तो इसका आयतन four three pi r cube, four इसका निकाले तो four three pi r cube, इसका आयतन निकाले फोर थ्री पाई क्यूब, सबके आयतन जोड़ देंगे क्योंकि सभी का आयतन सेम होगा। जैसे तीन तीन ईटा है चाहे तीन रोटी है तो वो तीनों को अगर गलाइएगा तो एक बनेगा ना जी, तो सेम उसी तरह से। तो इसका आयतन, इसका त्रिज्या बड़ा आर मान लिए थे, तो चलिए फोर थ्री पाई आर बड़ा क्यू कर दिए। फोर थ्री तीन में से सब में से कॉमन ले लिए, pi four three pi common ले लिए, तो इसमें बचेगा तीन का क्यू सत्ताईस, इसमें चार का क्यू चौंसठ, इसमें पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस। इधर हो गया four three pi r cube, four three pi cut गया, इधर हो गया जोड़ने के बाद एक सौ सोलह बराबर आर क्यू, ये क्यू इधर आ गया तो घनमूल हो गया, तो दो सौ सोलह का घनमूल कितना छः। तो चलिए ये देखिए यहाँ कर दिए थे, तो त्रिज्या बराबर छः सेंटीमीटर। अगर व्यास पूछता तो छः दूनी बारह सेंटीमीटर हो जाता, वक्र पृष्ठ पूछता तो वक्र पृष्ठ फार्मूला लगाते तुरंत फोर पाई आर स्क्वायर वाला में आर के मान रख देते छः बन जाता। चलिए आगे चलते हैं अगला मैथ। चलिए अगला देखते हैं, यदि गोले का अर्धव्यास, अर्धव्यास यानी त्रिज्या का अनुपात दे दिया तीन अनुपात दो, तो उनका आयतन का अनुपात। तो चलिए हम देखिए त्रिज्या दोनों के अलग अलग ले लिए, आर वन आर टू ले लिए तीन अनुपात दो। इसका पूछ रहा है आयतन का अनुपात, आयतन होता कितना four three, four three pi r cube, तो एक आर क्यू रख दिए थ्री क्यू, अनुपात इसलिए ठीक है, ऐसे अगर अनुपात में नहीं रहता तो हम एक्स लेते, ऐसा एक्स भी आप ले सकते थे, एक्स भी अगर लीजिएगा पूरा करने के लिए तो एक्स तो यहाँ थ्री एक्स रखिएगा, यहाँ भी टू एक्स रखिएगा। तो चलिए फोर थ्री पाई तो कट ही जाएगा, तो थ्री एक्स का क्यू कितना हो जाएगा, थ्री एक्स का क्यू हो जाएगा सत्ताईस एक्स क्यू, और इधर हो जाएगा टू एक्स का क्यू हो जाएगा एट एक्स क्यू, तो एक्स क्यू एक्स क्यू कट जाएगा तो सत्ताईस अनुपात आठ, यही ना बच जाएगा। इसलिए अनुपात में एक्स नहीं लेते हैं क्योंकि वो तो कटना ही है, या इसलिए फोर थ्री पाई भी नहीं लेते हैं। अगर शॉर्ट में हमको चलना है तो सिर्फ हम त्रिज्या का क्यू कर देंगे, यानी सत्ताईस और कितना हो जाएगा दो का क्यू आठ, सत्ताईस और आठ। तो ये सब देखना पड़ता है आपको, जब बनाइएगा तो ज़्यादा समझ में आ जाएगा। दो तीन क्वेश्चन अपना मैथ लेके करिएगा। चलिए छः सेंटीमीटर व्यास के गोले का आयतन कितना होगा, छः सेंटीमीटर व्यास के गोले का आयतन कितना होगा, तो आयतन बराबर क्या जानते हैं four three pi r cube, तो आर यहाँ नहीं दिया, देखिए इतना छः सेंटीमीटर व्यास कह रहा है, तो व्यास का आधा त्रिज्या यानी तीन, तो हम क्यू होता है तो तीन बार लिख दिए तीन, एक तीन से एक तीन कैंसिल, इसको देखिए कटा नहीं सात से, तो नहीं कटा तो इसको पाइये में रह दिए हम, अब बाकी हो गया तीन तीन नौ चौ छत्तीस पाई, इसको पाइये में छोड़ दिए, अगर कटता तो ठीक था सबको गुना कर देते, नहीं कटता इसको पाइये में फिर कन्वर्ट कर दिए, और तीन तीन नौ चौ छत्तीस पाई आयतन पूछा है तो क्यू में। चलिए आगे देखते हैं, इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्ध गोले का आयतन आयतन, वक्र पृष्ठ तथा संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकालने के लिए बोल रहा है। अर्ध गोला कह दिया तो अर्ध गोला का अलग फार्मूला होता है, बताया था मैं। तो चलिए अर्ध गोला का आयतन बराबर होता है टू बड़ा थ्री पाई आर क्यू, तो टू बड़ा थ्री पाई का मान बाईस सौ सात, आर कितना दे दिया इक्कीस सेंटीमीटर, तो इक्कीस गुने इक्कीस गुने इक्कीस, सतिया इक्कीस से इक्कीस खत्म हो गया, तो ये हो गया बाईस दूनी चौवालीस, इक्कीस में इक्कीस से कीजिएगा तो चार सौ इकतालीस, दोनों के गुना कर दीजिए, आ जाएगा उन्नीस हज़ार चार सौ चार सेंटीमीटर क्यू। आयतन है तो क्यू में। वक्र पृष्ठ पूछ रहा है तो उसका फार्मूला होता है अर्ध गोला का टू पाई आर स्क्वायर, लेकिन गोला में क्या होता है कि गोला में वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ दोनों एक होता है, लेकिन अर्ध गोला में वक्र पृष्ठ अलग होता है, संपूर्ण पृष्ठ अलग होता है। तो चलिए वक्र पृष्ठ टू पाई आर स्क्वायर, तो टू पाई का मान बाईस सौ सात, आर का मान कितना इक्कीस, तो स्क्वायर है तो इक्कीस गुने इक्कीस, सात से इसको काट दिया तीन बार में सतिया इक्कीस, ये हो गया बाईस दूनी चौवालीस, इक्कीस तिया तिरसठ, दोनों के गुना कर दिए, आ गया सत्ताईस सौ बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए आगे देखते हैं संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर होता है थ्री पाई आर स्क्वायर, तो थ्री के थ्री पाई का मान बाईस सौ सात, आर का मान इक्कीस, तो स्क्वायर है तो इक्कीस इक्कीस, इसको काट दिए तो सतिया इक्कीस, ये हो गया बाईस तिया छियासठ और इक्कीस तिया तिरसठ, दोनों के गुना कर दिए। चाहे आप डायरेक्ट गुना करते चल जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम गुना कर दिए, आ गया इकतालीस सौ अंठावन सेंटीमीटर स्क्वायर, एरिया है तो स्क्वायर में। चलिए आगे देखते हैं, ये सब तो आपका गुणनखंड आपका फार्मूला होना चाहिए बस। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो अर्धगोले का अर्धव्यास क्रमशः एक अनुपात चार के अनुपात में है, अर्धगोला का अर्धव्यास यानी अर्धगोला है और उसका त्रिज्या का अनुपात दे दिया है, तो उनके वक्र पृष्ठ का अनुपात क्या होगा। तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल का तो त्रिज्या हम देख लीजिए, ले लीजिए आर वन और आर टू ले लिए, एक और चार, दो बार गोला था, अर्ध गोला था, दोनों का अलग अलग ले लीजिए त्रिज्या। अब दोनों का वक्र पृष्ठ लगा दिया तो वक्र पृष्ठ जब कह रहा है तो two pi r square, two pi r square दोनों का होता है, तो इसका आर वन इसका आर टू ले लिए, ये तो इक्कीस इसलिए हो जाएगा। तो आर का जो वैल्यू है यहाँ एक, तो एक का स्क्वायर एक और यहाँ चार रखाएगा तो चार का स्क्वायर सोलह, एक अनुपात, अनुपात में आसान हो जाता है ये सब मैथ, समझ गए। चलिए आगे देखते हैं अगला आयतन भी पूछता तो उसको क्यों कर देते, बस आंसर हो जाता। एक्स भी लीजिएगा तो एक्स से भी बनाइएगा तो यहाँ एक्स लीजिएगा, यहाँ एक्स लीजिएगा तो एक्स तो एक्स कट ही जाएगा, क्योंकि यहाँ भी कट गया ना अनुपात में, तो आगे भी जाके कट जाएगा, इसलिए नहीं लेते हैं। लेकिन जब कोई रियल वैल्यू निकालना उसका रहता है तो हम उसको एक्स लेके बनाते हैं, तब ज़्यादा क्लियर होता है। चलिए अगला देखते हैं, एक घन तथा एक गोले के संपूर्ण पृष्ठ समान है। देखिए आप गोला बेलन एक में दे देगा, अर्ध गोला गो, और गोला दे देगा, तो उसको कैसे कंपेरिजन करना है उसको सोचना है। तो देख देख दे दिया है, एक घन तथा एक गोले का संपूर्ण पृष्ठ समान है, यानी दोनों का कुल पृष्ठ जो है क्षेत्रफल दोनों का बराबर है, तो इनके आयतनों का अनुपात क्या है, आयतन का अनुपात पूछ रहा है, तो थोड़ा सा अच्छा से देखना है। तो घन का संपूर्ण पृष्ठ बराबर गोला का संपूर्ण पृष्ठ, इसका होता है संपूर्ण पृष्ठ अर्ध घन का होता है सिक्स गुने भुजा स्क्वायर, तो भुजा इसका एल ले लिए हैं, और गोला का होता है संपूर्ण फोर पाई आर स्क्वायर, तो इसका त्रिज्या आर ले लिए हैं। चलिए अब हमें यहाँ से एल और अगर आर निकल जाएगा अनुपात में तो हम उसका आयतन का अनुपात निकाल देंगे, निकल जाएगा कि नहीं? तो चलिए काट दिए, तीन दूनी ये दो दूनी के चार, तीन दूनी के छः, यानी थ्री एल स्क्वायर बराबर बच गया टू पाई आर स्क्वायर. तो चलिए हमको तो एल और आर निकालना है, तो आर एन एल चल जाएंगे और थ्री को एन एल चल जाएंगे। तो देखिए हम एल स्क्वायर बराबर तीन एन एल के भागा में कर दिए, तो टू पाई आर स्क्वायर बराबर थ्री। ये देखिए ये तो मेन इसी का तो वैल्यू निकालना, तो ये आर एन एल आते हैं, तो जब इन्हें गुना में तीन आएगा तो भागा में, यानी एल स्क्वायर बटा आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा टू पाई बाई थ्री। समझ गए? तो चलिए अब ये दोनों का स्क्वायर है, तो हम कह सकते हैं कि दोनों के होल स्क्वायर कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का स्क्वायर है। अगर दोनों का क्यू रहता तो दोनों का क्यू करते, वो का स्क्वायर वो का क्यू रहता तो अलग अलग रहेगा फिर, क्योंकि दोनों का पावर सेम नहीं था। यहाँ पर दोनों के पावर सेम है तो हम पूरा के पावर कर दिए। देखिए स्क्वायर बराबर टू पाई बाई थ्री, ये स्क्वायर जब आ जाएगा तो वर्ग बन जाएगा, सॉरी घन वर्गमूल बन जाएगा। तो एल बटा आर बराबर हो गया टू पाई बाई थ्री वर्गमूल में, वर्गमूल निकलेगा नहीं तो अलग अलग कर दिए दोनों का रूट, इसका अलग रूट इसका अलग रूट, ये हो गया root under root two pi, ये अंडर रूट थ्री। ये देखिए एल का वैल्यू ऊपर वाला, आर का वैल्यू नीचे वाला। अब आयतन पूछ रहा था तो आयतन हम जानते क्या हैं, घन का जानते हैं भुजा क्यू और वर्ग का सॉरी गोला का जानते हैं four three pi R cube. तो ये देखिए भुजा इसका एल दिले है टू पाई के वर्ग सॉरी वर्गमूल रूट अंडर टू पाई, तो रूट अंडर टू पाई के हम ले लिए क्यू, क्योंकि भुजा क्यू अनुपात गो, गोला का होता है four three pi R cube, तो आर एक रूट थ्री था तो रूट थ्री के क्यू। अब इसको हल करिए, तो चलिए इसको क्यू करेंगे या तीन बारी करेंगे इसको हम, रूट टू गुने रूट टू गुने रूट टू या root two pi root two pi root two pi, तो root two root two two हो जाएगा और टू पाई एक पाई हो जाएगा, ये तो अंदर ही रह जाएगा रूट टू पाई, है ना। तो वही लिख दिए two pi root under two pi अनुपात। यहाँ देखिए ये रह दिया वैसा ही हम फोर थ्री पाई के पाई, ये आर क्यू गुने R root under R three गुने रूट अंडर थ्री गुने रूट अंडर थ्री, दो गो मिल के एगो बन जाएगा, ये रह जाएगा अंदर, तो थ्री रूट थ्री हो गया, लिख दिए। इसका कर रहे थे कैलकुलेशन। अब देखिए पाई से पाई कैंसिल, ये टू से ही दो दूनी के चार कैंसिल ऊपर वाला, आई ई तीन से ई तीन कैंसिल, तो इधर बच गया रूट अंडर टू पाई अनुपात, इधर बच गया टू रूट थ्री। ये हो गया आपका आयतन का अनुपात। क्लियर? तो चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसको एक बार फिर से रिवर्स करके देखिएगा, दोबारा समझाने में फिर बहुत टाइम चल जाएगा। चलिए अगला देखते हैं दस नंबर।
तीन सेंटीमीटर व्यास वाले धातु को ठोस गोले का कितना वक्र पृष्ठ होगा? तीन सेंटीमीटर व्यास है वाले एक धातु का ठोस गोला है, उसका कितना वक्र पृष्ठ होगा? तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या जानते हैं हम गोला का, फोर पाई आर स्क्वायर, तो फोर पाई के मान बाईस बाई सात गुने आर स्क्वायर, तो आर यहाँ देखिए व्यास दिले है, ध्यान देना है ना कि तीन पढ़ लिए हो गया, व्यास दिया है तो हम त्रिज्या इसको आधा कर लेंगे, तो देखिए त्रिज्या हो गया थ्री बाई टू सेंटीमीटर, तो थ्री बाई टू गुने थ्री बाई टू, दो दूनी के चार से चार कैंसिल, ये हो गया तीन तिहाई नौ, ये तो कठिन रहा है तो इसको तीन तिहाई नौ और इसको पाई में छोड़ दिया, नौ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आपको पॉइंट में दे रहा है तो, तो फिर आपको तीन तिहाई नौ गुने बाईस गुना करके सात से भागा देना पड़ेगा, अगर पाई में देता है तो आप ऐसे पाई में ला दीजिएगा। क्लियर। चलिए अगला देखते हैं, ऐसे पॉइंट में देगा नहीं तो पूर्णांक में देगा तो आप उसको तोड़ दीजिएगा। ग्यारह है कि दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाले कितने गोले को पिघलाकर बीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले बनाया जाएगा, या कह सकता है कि बीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले से कितना दो सेंटीमीटर त्रिज्या वाला गोला बनाया जाएगा। दोनों को जस्ट उल्टा कहेगा कि इससे ही बनाया जाए, चाहे इससे इस छोटा रहेगा तो कहेगा, कहेगा कि कितना छोटा वाला मिला दे कि एक बड़ा बनेगा, या बड़ा रहेगा तो कहेगा कि इसको कितना तोड़ें, कितना तोड़ें कि इतना इतना वाला छोटा छोटा ढेर में नहीं बन जाए, तो ऐसा बनेगा। तो चलिए कहेगा कि हर हमेशा वहाँ होगा गोले की संख्या, तो गोलों की संख्या बराबर हम कहेंगे कि बड़ा हर हमेशा बड़ा वाला ऊपर रहता है, छोटा वाला नीचे, बड़ा वाला गोला का आयतन बटा छोटा वाला गोला के आयतन, हम उसमें घन घना में भी लिखे थे, बड़ा वाला घन का आयतन बटा छोटा वाला घन का आयतन, तो कर दिए। तब four three pi are cube, तो एक अर्थ था बीस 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 बीस, इसका four three pi two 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 two. चलिए फोर थ्री पाई से कैंसिल, ये दो से कट गया दस दूनी बीस, दो से दस दूनी बीस, दो से दस, दस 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 के एक हज़ार, यानी एक हज़ार गोला को अगर हम पिघलाएंगे तो उससे हमको बीस सेंटीमीटर वाला एक गोला बनेगा। लेकिन अगर हम बीस सेंटीमीटर के एगो बड़ा गोला लेते हैं और उसको पिघला के अगर हम दो सेंटीमीटर वाला बनाएंगे तो कितना बनेगा, एक ही हज़ार बनेगा। दोनों में आंसर सेम ही आएगा, खाली बनाने का तरीका, यहाँ क्वेश्चन तरीका अलग रहेगा, बनाने का भी तरीका वही रहेगा, आंसर भी वही आएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। सॉरी अगला क्वेश्चन नहीं, बस इतना ही तक। अगले वीडियो में फिर आपसे हम मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ। अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को। बस इतना ही, मेरा इतना ही ख्वाहिश है। जय हिंद, जय भारत।